Hello Pisces, welcome back to my channel और आप देख रहे हैं divine tarot 44। आज की वीडियो में हम पाइसेस यानी कि मीन राशि वालों के लिए रीडिंग करेंगे कि अप्रैल मंथ उनके फाइनेंस के लिए, उनके लव रिलेशन के लिए और उनकी हेल्थ के लिए कैसा रहने वाला है। ये एक जनरल रीडिंग है, आपके साथ जितना मैच करता है आप रखिए, बाकी जाने दीजिए। तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं।
पाइसेस आपके फाइनेंस को लेके कार्ड निकले हैं eight of cup, seven of cup, death, queen of pentacle और ऑल ओवर एनर्जी के लिए आपका निकला है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, जजमेंट और बॉटम ऑफ the deck है आपका फूल, द फूल का कार्ड। आपके कार्ड कहते हैं कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में आप फाइनेंस को लेके कुछ परेशान रह सकते हैं। हो सकता है आपके कहीं से पेमेंट आनी हो जो कि ना आए, इसकी वजह से आप परेशान रहें। और ये भी हो सकता है कि आपका काम, आपका बिजनेस, आपकी जॉब आपको मन मुताबिक आपको फ़ायदा ना दे रही हो, जिसकी वजह से आप कुछ परेशान या कुछ उलझन सी महसूस कर सकते हैं। ये भी हो सकता है कि आप में से जो लोग जॉब करते हैं आपके वर्क प्लेस में कुछ प्रॉब्लम चल रही हो। तो फर्स्ट वीक की आपकी एनर्जी थोड़ी ठीक नहीं है, लेकिन सेकंड वीक में आपकी एनर्जी अच्छी है। हो सकता है आपको काफ़ी कुछ अच्छे ऑफ़र मिले, आपको ए, थोड़ा बिजी भी आप इसमें रह सकते हैं। हो सकता है आप मल्टीटास्किंग करें, एक से ज़्यादा काम करें या फिर उनके बारे में सोचें, क्योंकि ये कार्ड ये भी कहता है कि आप में से कुछ लोग डे ड्रीमिंग करते हुए भी दिख रहे हैं। तो पाइसेस, आप जिन कामों के बारे में, बारे में, जिस चीज़ के बारे में सोच रहे हैं उसको तुरंत एक्शन में लाइए। जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे, आप कोई काम के लिए आगे नहीं बढ़ेंगे, तब तक आपको प्रॉफिट नहीं हो सकता है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको नई जॉब के ऑफ़र मिलेंगे। आप अपनी पुरानी जॉब से या अपने पुराने काम से अगर आप सेटिस्फाई नहीं हैं या आप उसको चेंज करना चाह रहे हैं तो अप्रैल मंथ में आप उसको हंड्रेड परसेंट चेंज कर पाएंगे। कुछ लोग अपने नए काम में, नई जॉब में भी जाते हुए दिख रहे हैं। आप में से कुछ लोगों की लाइफ में कोई ऐसी लेडी भी हो सकती है जो कि अपने काम में, अपने बिजनेस में बहुत ज़्यादा परफेक्ट हो और आपको फाइनेंशियली भी वो काफ़ी हेल्प कर सकती है। ये भी हो सकता है कि आप किसी के साथ पार्टनरशिप करें। आप में से कुछ लोग आउट ऑफ कंट्री भी जाते हुए नज़र आ रहे हैं अपने बिजनेस के सिलसिले में। हो सकता है आप अपना काम आगे बढ़ाना चाह रहे हों, तो इसके लिए आपको हेल्प की ज़रूरत हो तो ये आ, महिला आपकी हेल्प भी कर सकती है। ये महिला कोई भी हो सकती है, आपका पार्टनर भी हो सकता है, आपका कोई फ्रेंड हो सकता है या आपकी फैमिली में से भी कोई हो सकता है। आपकी ऑल ऑल ओवर एनर्जी जो आई है वो सिक्स ऑफ सॉर्ड्स की आई है और जजमेंट की आई है। तो ऑफ कोर्स आपकी जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम अब तक चली आ रही थी उनमें आपको काफ़ी हद तक रिलीफ मिलने वाला है। आप अपने काम पर भी फोकस करेंगे, आप अपने काम पे एक्शन लेते हुए भी नज़र आ रहे हैं और अपने काम के सिलसिले में आप एक जगह से दूसरी जगह पर यात्रा करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। फूल की एनर्जी है तो आप में से कुछ लोग एक नई शुरुआत भी कर सकते हैं। हो सकता है आप कोई नई जॉब, नया बिजनेस या किसी नई चीज़ की शुरुआत करें। आप में से कुछ लोग घूमने फिरने भी जा सकते हैं। ये एक हॉलीडे रोमांस की भी एनर्जी है आपकी। तो ऑल ओवर फाइनेंस को लेके पाइसियस आपका जो अप्रैल मंथ है वो अच्छा रहने वाला है। लेकिन हमारी सलाह यही है आपको कि आप अपने जो भी काम हैं उनको सिर्फ सोचें नहीं बल्कि उनको एक्शन में लाएं, क्योंकि सेवन ऑफ कप का जो कार्ड होता है वो इल्यूज़न का भी होता है। कई बार हम बहुत सारी चीज़ों को सिर्फ सोचते हैं कि ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, या हम ऐसा करेंगे, लेकिन हम करते नहीं हैं। तो जब तक जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे, अगर आपको कहीं से ऑफ़र भी मिल रहा है तो आप उस ऑफ़र को भी मिस कर देंगे। और फर्स्ट वीक में ऐसा ही लग रहा है कुछ लोगों के लिए कि उनको ऑफ़र मिले हैं, कोई चांस मिला है उनको पास्ट में, लेकिन उन्होंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, तो इस वजह से भी वो प्रॉब्लम में आ गए हैं। तो ऑल ओवर एनर्जी आपकी फाइनेंस को लेके अच्छी है। अब हम देख लेते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके लव एंड रिलेशन कैसे रहने वाले हैं।
pisces आपके रिलेशनशिप को लेके कार्ड निकले हैं nine of wands, the hierophant, five of cups, two of swords. All over energy के लिए आपका निकला है सेवन ऑफ कप और बॉटम ऑफ द डेक है एट ऑफ कप, जो कि ये कहते हैं कि आप अप्रैल के फर्स्ट वीक में आप काफ़ी निराश नज़र आ रहे हैं। हो सकता है कि आपको ऐसा लगता है कि किसी रिश्ते में आपने ज़रूरत से ज़्यादा एफर्ट डाले हैं और वो रिश्ता वर्क नहीं कर रहा। अब आप ये चाहते हैं कि आपका रिलेशन जो है, आपका रिश्ता जो है, ये आपका पार्टनर है, वो उसमें एफर्ट डाले। आपको बहुत बेताबी के साथ में किसी चीज़ का इंतज़ार है और इस चीज़ को लेके आप बहुत ज़्यादा गुस्से में भी हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में भी हैं। अब आपसे इंतज़ार जो है वो नहीं हो रहा है। दूसरा कार्ड आपका फैमिली वैल्यूज़ को भी दिखाता है। आप में से कुछ लोगों का हो सकता है कि आप एक रिश्ते से दूसरे रिश्ते में जा रहे हो या ज़बरदस्ती कह लो या आप किसी मजबूरी की वजह से आपको किसी दूसरे रिश्ते में जाना पड़ सकता है। आप में से कुछ लोगों की अरेंज मैरिज भी हो सकती है, लव मैरिज नहीं, अरेंज मैरिज हो सकती है आप में से कुछ लोगों की। पाइसियस, आप इस मंथ में काफ़ी अकेले भी लग रहे हैं। ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोग अपने पास्ट में अटके हुए हैं, अपनी पास्ट की चीज़ों को, जो चीज़ आप खो चुके हैं या जो चीज़ आपके साथ नहीं है उस पर आपको ज़्यादा आपका फोकस है, बशर्ते कि आप अपने प्रेजेंट में या अपने फ्यूचर के बारे में सोचें, नहीं आप अपने पास्ट के बारे में ही सोचते चले जा रहे हैं। आप में से कुछ लोग ऐसे पार्टनर के साथ हो सकते हैं जिसके साथ आपकी, आपके व्यूज सेम नहीं है, आप उसके साथ कुछ शेयर नहीं कर पा रहे हैं। आप में से कुछ लोगों के पास चॉइस भी हो सकती है।
और ये चॉइस जो है वो बहुत डिफ़िकल्ट चॉइस है आपकी। आपको ऐसा लग रहा है कि अगर मैंने किसी एक को चुना तो वो दूसरे के साथ नाइंसाफी होगी और आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। या ये भी हो सकता है कि आप किसी ऐसे रिश्ते में हैं जहाँ पर आपकी बिल्कुल भी बन नहीं रही है, आप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हैं, आपको लग रहा है कि मैं इसको छोड़ूं ना छोड़ूं। अगर आप उस रिश्ते को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए एक्शन लेना पड़ेगा। आप उसको बेहतर करिए, अदरवाइज वो रिश्ता आपके हाथ से चला जाएगा और आप फिर अकेले रह जाएंगे। रिश्तों पे काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कई बार ऐसा होता है कि हम बात ही नहीं करते, हमको लगता है दूसरा सामने वाला हमसे बात करे पहले, पहले दूसरा सामने से पहल करे, हम पहल करना नहीं चाहते। तो ये चीज़ भी गलत है, आपको पहल करनी चाहिए। आपकी ऑल ओवर एनर्जी जो है वो भी सेवन ऑफ कप की आई है, जो कि इल्यूजन दिखाता है, जो कि प्रॉब्लम दिखाता है, जो कि ये दिखाता है कि आप मल्टीटास्किंग भी कर रहे हैं, आपको बहुत कुछ चाहिए। तो उस चक्कर में भी रिश्ते आपके हाथ से चले जाते हैं जब आप रिश्तों पे फोकस ना करके दूसरी चीजों के ऊपर फोकस करते हैं। तो आप अपनी इस एनर्जी से भी बाहर निकलिए। आप पहले डिसाइड करिए कि आपकी लाइफ में असल में आपको क्या चाहिए, आपके लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट है, उसको चूज करिए। आपको अपनी लाइफ में बैलेंस करके चलना होगा। बॉटम ऑफ द डेक भी आपका एट ऑफ कप का आया है। ये भी दिखाता है कि आपको किसी चीज के खोने का दुख है, आप अकेले अकेलेपन के शिकार होते जा रहे हैं। तो पास्ट से निकलिए, अपने प्रेजेंट में जीना सीखिए। अब कुछ चीजों को आप बेहतर कर सकते हैं, कुछ को आप नहीं भी कर सकते। जिनको आप नहीं कर सकते हैं उनको छोड़ दीजिए, आगे बढ़िए, अपने अंदर एनर्जी लाइए। उसके बहुत सारे तरीके हैं। खुद पे वर्क करिए। अगर आप खुद पे वर्क करते हैं तो आप इस परेशानी से बहुत जल्दी बाहर आ जाएंगे। तो ये थी आपकी अप्रैल मंथ की आपके लव रिलेशन को लेके एनर्जी। अब हम चेक करते हैं कि अप्रैल मंथ में पाइसियस आपकी हेल्थ कैसी रहने वाली है। पाइसियस आपकी हेल्थ को लेकर कार्ड आए हैं five of wands, wheel of fortune, the lovers, the fool. All over health energy के लिए आया है आपका सेवन ऑफ कप्स, जो कि इल्यूजन का कार्ड है। अगेन मेंटल हेल्थ इश्यूज आपको हो सकते हैं। और थ्री ऑफ कप्स। आपके कार्ड कहते हैं कि आपको इस मंथ में अपने ब्लड प्रेशर के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है। आपको ब्लड प्रेशर की कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप पब्लिक डीलिंग का काम करते हैं या आप में से कुछ स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो थोड़ा सा अपने आप को काम एंड कूल रखिए। हो सकता है किसी लड़ाई झगड़े के दौरान आपको चोट लग जाए। वाहन चला रहे हैं तो वाहन भी ध्यान से चलाइए। अगर आपको कुछ हार्ट ट्रबल महसूस होती है तो तुरंत जाके डॉक्टर को कंसल्ट करिए।
ज़्यादातर आपके मेंटल हेल्थ इशू ही नज़र आ रहे हैं। लापरवाही मत बरतिए और अपनी सेहत का पूरा ध्यान रखिए। अगर आप हेल्दी हैं तभी आप वेल्दी हैं, तभी आप अच्छे से काम कर पाएंगे, अपनी लाइफ को आगे बढ़ा पाएंगे। तो अपने हेल्थ इश्यूज को इग्नोर बिल्कुल मत करिए। ऑल ओवर एनर्जी आपकी थोड़ी ठीक ठीक ही है, पूरी तरह से ठीक तो नहीं कहूँगी, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम महसूस होती है तो उस पर आप ध्यान जरूर दीजिए, आप अपनी हेल्थ को इग्नोर मत करिए। तो ये थी पाइसेस आपकी अप्रैल मंथ की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much.